महाराष्ट्र में मुंबई की मेयर kishori pednekar को लेकर अभी-अभी एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप देख रहे होंगे, पिछले कुछ टाइम से लगातार महाराष्ट्र में लाउड स्पीकर को जो लेकर जो विवाद स्टार्ट हुआ है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में kishori pednekar जो कि मुंबई की मेयर हैं, उन्होंने एक बहुत ही बड़ा बयान दिया है। उनके द्वारा सीधा-सीधा बोला गया है कि कानून जो है वो सबके लिए बराबर है और जल्द ही महाराष्ट्र में जहाँ पर भी, चाहे वो मस्जिद हो या मंदिर हो, सारे के सारे लाउड स्पीकर जो है वो हटा लिए जाएंगे। ये सीधे सीधे स्टेटमेंट दिया गया है, वो भी kishori pednekar के द्वारा। उनके द्वारा सीधा सीधा बोला गया कि चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो मस्जिद हो, जहां जहां पर भी लाउड स्पीकर लगा है उसको हम जल्द ही हटा लेंगे। साथ में ही मनसे प्रमुख राज thackeray के अल्टीमेटम के बाद मुंबई की मेयर kishori pednekar ने उनके ऊपर भी हमला बोला है। उन्होंने बोला है, अब उनके द्वारा बोला गया कि अगर उन्होंने अपने भाषण में कुछ भी आपत्तिजनक कहा होगा, आपको बता दूं कि राज thackeray ने एक रैली की थी औरंगाबाद में, उस रैली को लेकर इनके द्वारा बोला गया है कि अगर जो है राज thackeray ने अपने भाषण में कुछ भी आपत्तिजनक कहा है तो उनके खिलाफ में सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा जहां तक हनुमान चालीसा की बात है तो मुसलमानों सहित किसी ने भी इसका विरोध नहीं किया है। हालांकि कानून सबके लिए एक है, इसलिए मंदिरों और मस्जिदों से लाउड स्पीकर हटा लिए जाएंगे। इस दौरान उन्होंने सभी से शांति बनाए रखने की भी अपील की है। आपको बता दूं कि इन kishori pednekar ने मनसे के कार्यकर्ताओं को भी चेतावनी दी है। उन्होंने कहा अगर कार्यकर्ताओं ने कानून अपने हाथ में लिया तो उनकी सारी जिंदगी कोर्ट के चक्कर लगाने में कट जाएगी। उन्होंने कहा कि राज thackeray की वजह से मंदिरों से भी लाउड स्पीकर हटाए जा रहे हैं। गांव के कई लोग मंदिरों से दूर रहते थे, इसलिए वहां पर लाउड स्पीकर का प्रयोग किया जाता था। हालांकि अब उन्हें हटा लिया जाएगा। राज thackeray का यह कृत्य हिंदू विरोधी है, मतलब कि जो मंदिरों के ऊपर से भी लाउड स्पीकर हटाए जा रहे हैं उसको लेकर इनके द्वारा राज thackeray के ऊपर निशाना साधा गया है और बोला गया है राज thackeray की वजह से न सिर्फ मस्जिदों से लाउड स्पीकर हटाया जा रहा है बल्कि अब मंदिरों से भी लाउड स्पीकर हटने शुरू हो गए हैं। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।